तो आज की इस वीडियो में आपनों के साथ शेयर करने वाली हूं हाउ आई रिमूव माय मेकप और साथ ही साथ मेरी आज़कल क्या स्किन केर रूटीन है तो mostly ऐसा ही होता है कि आज़कल मेकप में तभी करती हूं जब में वीडियो शूट करती हूं और वाइस बेबी के साथ इतना टाइम नहीं मिलता या बाहर जाते हुए मैं मेक अप कर सकूं तो इसी को ही में रिमुव जब करना होता है मैं आप लोगों के साथ हुए रूटीन शेयर करूंगी कि आजकर मैं कौन से प्रोड़क्स यूज कर रही हूं और कौन कौन से जो मैं लोगी माइसेलर वाटर और उसके बाद मैं लोगी मेक अप रिमूवर मैंने सारी चीज़ें अपने साथ रख ली थी ताके मैं आप लोगों को डिटेल से हर चीद बता सकूं और अभी जो है मैंने शूट की है ड्रायर की वीडियो इसको मैं आप साइट पर लगा देती अपके जी तो आप जो है पहले हम अपने मेक अप को रिमूव कर लेंगे वैसे जो है जब लैशे लगाई होती है या लेंस लगाई होते है तो मैं पहले हमको रिमूव करती हूँ जाए ले टो में इस तरह का एक वाइप ले लेती हूँ मेक अपर रिमूव इंग वाइप यह वाइप है यह वाला चिक यह और इसके जो है आपके पास कोई बहुतिते हैं बहुत बहुत मैं जो है अपने बेटे का भी यूज कर लेती हूँ जो उसके वैट वाइप допस्ट ह कर लेती हूं कि वह अलकोहल फ्री होते हैं बच्चों के लिए होते हैं और मैं ले लिए यू गार्णियर का माइस सेलर वार्टर इस पर मैं थोड़ा सा लगा लूँगी वाइप पर इसमें इजी जो हो जाता है में कब लोगा मेकप रिमूव कर लेते हैं और यह मारी जो है असलियत आ जाएगी सामने क्या है हकीकत ठीक है तो यह हमारा सारा मेकप हो गया रिमूव देखें एक टिशो ही काफी है उससे जो है इसली हो जाएगा नेक्स्ट आप मैं लोगे अपना फेस वाश तो आज कर दो मैं यूज कर लिए हो है सेरावे का रावे का यारवे शे नितैलयाल और एंग्ली च वाश में क्वार्पह सेरावे करें गया है तो जाएगे ही है फेस कर देखें बलंगे हम इफ से कर दो मैं अपने परावे को वाश में करने अनि-बलत हो हुआ थिए तो मैं यहां पे लेगी अपना फेसल मसाजर तो इसकी हलब से यहोगा कि डिप क्लीणिंग हो जाएगी जो भी हमारे पोर सवेरा में मेकप फसा होगा वह अची दांसा निका जाएगा तो में जो है वह है नोस और यह वाले जो है पोर एरिया इसपे मैं पर आपके लिए अग अगर आप लोगोंने मैट लिप्स्टिक लगई होती है इस तरह लिक्विड लिप्स्टिक होती है वह भी बहुत इजी ली इसके साथ रिमूव हो जाती है तो आप देख सकते हैं जितना बच्चा कुचा मेक अप था वो किस तरह से रिमूव हो गया यह देखें ब्रश को लग गया ओके जित मैंने अपने फेस को वाश कर लिया है नेक्स्टा में लेने लगी हूँ तोनर यह है बीफ का तो मैंने लिया हुआ है अभी तक मुझे इसके रिजर्ड बहुत आउटक्लास मिल रहे है तो यहाँ पर हम क्या करेंगे अपने फेस को क्लीन साफ नहीं करेंगे मतलब तावल के हल्च से इसको हम इस तरह से गीला दी लेने तो आप लोग कोई भी टोनटर ले सकते हो लाजमी है कि जो मैं यूस कर भी वाला ही टोनलीर है कोई भी टोनल स्क्वाशिव आप लोगों के पास हो वह घुत सब्सक्राइब करने से यह होता है कि हमारे जितने भी लाइज पोर्ट्स हो बगहरा होते हैं वह श्रिंक हो जाते हैं अब नेक्स ट्रेप है वह हमारा इस तरह की एक हाइडरेटिंग क्रीम यह भी बिलीफ की है जो मैं यूज करनी हूँ आप लोगों के पास कोई भी हाइडरेटिंग क्रीम हो तो आप ले सकते हैं उसके भाले को Gear करो जांक पासरें यहां आप लगा लिएक जा हैं अगर यहां की एक लागा तो आप की स्क्रॉप भी यूज कर सकते हैं स्कीन इस तरह से ड्राय हो जाती है इसलिए मैं पहले क्या करूंगी हाइबरेटिंग क्रीम लगाओंगी एंड इन उसके बाद जो है मैं अपना मास्क लगा लूँगी नेक्स्ट है यह आई क्रीम आप अपनी फेवरिट आई क्रीम लगा सकते हो यह वाले जो मैं आप लोगो इन प्रोडक्स को बताना नहीं है मेरा मकसद यह स्टेप्स बताना है कि यह जो स्टेप्स है इसे हमारे स्कीन हेल्दी रहती है गलो करती है हमारे जो रिंकल्स बगरा है वो अतनी जल्दी नहीं आते अब यह जो आई क्रीम है यह बहुत बेस्ट आई क्रीम है और आप चाह क्रीम उसको भी उची तरह सकीन में पैरिटरेट कर लेना है उक जी तो अब मैं अपलाय करने लगी हूँ स्लीपिंग मास्क यह है बलीफ का स्लीपिंग मास्क एंड इससे मुझे बहुत जाथा जो है डिफरेंस फील हुए है अपनी स्कीन में मेरी जो है सकीन काफी हाथ तक हा इससे बहुत ज़्धा फर्ग पर रहा है अगर आप लोग चाहें तो आपके पास स्लीपिंग मास्क नहीं है तो आप रेगुलर कोई भी शीट मास्क या कोई भी दूसरा मास्क होता है पील ओफ मास्क वह भी अप्लाइ कर सकते हैं उसके बाद अपना मॉस्ट्राइजर रिउ है मैं यूज नहीं करती होती है आप लोगं के लिए वीडियो हल्फ हो रही होगी थैंक्स फॉर वाचिंग अलाह आफिस